चुनाओ मैं भी कहीं न कहीं इन में आपस में कले थी कभी राष्टे लोगदल ने इसके खून में कभी गद्दारी सब्द निये थी यह तो जिनके कुछ अंदर पाप खेले उन्हें गनर चाहा नमस्कार स्वागत है आप सभी का हिंदुस्तान 24 पर और मैं आप सब के साथ व शामली विधायक प्रसंद्द चोधरी को चैलेंज कर दिया है अब जिस तरीके से मनीश चोहान प्रसंद्द चोधरी पर निसाना साध रहे हैं तो क्या ये मान लिया जाए इस पूरे मामले में राष्टे लोगदल ने ही आग में घीर डालने का काम किया है आज इस पूरे प्रकरण पर बाच्चीत करने के लिए राष्टे लोगदल के बड़े ही सुल्जे हुए नेता शामली के पूर जिलाज द्यक्स चोदरी रिशी राजर जी हमारे साथ में मौझूद हैं चोदरी साथ बहुत बहुत स्वागत है आपका इंदुस्तान 24 पर धन्यवाद वीपिन भाई आपका बहुत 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 राष्टे लोगदल और भारती जनता पारिटी का तो आपस में गड़ बंदन है तो जिस तरीके से ये खींस्तान वाला मामला जिला पंचेत अध्यक के इतनी है और मैं तो यू कहूंगा इस पर कि हमारे राष्टे ने तरतत को बीजे भी इसमें इसा लेना चाहिए इसमें बातचीत करनी चाहिए इन्हें बठाय कैं यह ठीक नहीं है इस पूरे मामले में राष्टे लोगदल का क्या रोल है क्या भूमिका राष्टे तो क्योंकि वो जिला पंचात अद्ध्स जो है वो बीजेपी से है राष्टे लोगदल जितनी मदद कर सकता है बीजेपी की उतनी खूब आंगा लगा के करेगा लेकिन उनकी जो अब सड़क पा रही है यह पिछे भी थी अब भी है तो इसका बैठ के इनन इस तरह कर देना चाहिए जहां तक मेरा अपना विचार है यू पार्टी हितम नहीं चल रहा मामला यह बहुत गरबड है बीजेपी को राष्टे लोगदल की साहिता कि आवश्यक्ता कहां पर पड़ी क्योंकि परसंचोधरी तो आपने देखा होगा परदीप चोधरी के साथ जाकर इस पू हो चाहां जहां तक राष्टे लोगदल की बात है राष्टे लोगदल की विदायकं अध्रणीय मुक्छा मंतरी जिसे मिलते रहते हैं कल भी मिले तो इस freaking मिले थे और इस तरीके की बाते मदू चोधरी बोल रही है कि उनके अधिकारों का अनन किया गया गनर और गाड़ी का इस्तेमाल कोई और करता रहा तो यदि कहीं ऐसा है तो उसे भी बैठकर सुझा ले जहां तक इसकी बात है परसंचोधरी की परसंचोधरी भी हमारे सुझे विदाक है वो उनके पास गई होगी अपनी समस्चा रखी होगी उन्होंने उससे यह बाते करी होगी मेरी परसंचोधरी से बात नहीं हुई लेकिन हां कि बीजेपी का यहां से जिला पंचात अध्यक्स और वो कोई समस्चा रख है हमारा गटबंदन है उसकी समस्चा सुनने का तो साली हैं इतने दमदार नेता हैं तो मदू चोधरी को इस्तिफा दिलाएं और फिर उन्हें जीता कर दिखाएं देको जहां तक मनीश चोधरी की बात है अभी यूआ हैं यंग हैं जजबती हैं लेकिन हां उनके फादर जो हैं मैंने उन्हें काफी देख्या काफी उनके का ब्यान आजिता का नहीं कहीं है बच्चे है कुछ होई कह देते हैं तो उन्हें पर भी मेरा मानना है को उन्हें भी कंट्रोल करना चाहिए अलमणी चोधरी की बात को राष्टे-लोगदल परसंचोधरी मलों दिल पर नहीं ले रहे हैं यह समझ रहे हैं यह तो बच्चा है उसके पास गई उसने कोई समस्या रखी उस समस्या पर उनसे बात करेंगे अधरनिये-चोधरी हमारे पूर मंतरी बीरंदर सिंग्य है और परसंचोधरी की उन्हें समस्या है निए बात होगी यह पुरा का पुरा मामला चुनाओं के बाद क्यों सुरू हुआ जब परदीप चौधरी चुनाओं आ गए तो यह मामला क्यों उखड़ पड़ा मेरा मानना यू है कि चुनाओं में भी कहीं न कहीं इनमा अपस में कलह थी जो वो देखने को मिलिया मनीश चौहान में और परदीप शोदरी में मैं नुकूब बीजेपी में बीजेपी का जो कार्या करता था जैसा कहा करें थे इनका संगठन बड़ा मजबूत है अब की दफा जो हम इसमें गटबंधन में आए और हमने देख्या हमें तो कहीं कोई कार्या करता कोई पन्ना पर और उसका नतिजा यह हरना पड़ा तो यह आपस में लड़ाई मनीश चौहान परदीप चोधरी और परसंचोधरी के बीच में कोई लड़ाई है नहीं परसंचोधरी के पास तो चलीगे हम क्यों लड़ाई में सिस्सा लेंगे परसंचोधरी लड़ाई में इससा क्यों ले तो उसमें क्या बाते हुई हैं उसे तो परदीव चोधरी जान सके बैपरसन चोधरी जान सके मिर्द इस बारे में कोई बात नहीं हुई इस तो अपना गटबंधन धरम है उसे निबाता आ रहा निबाता रहेगा और हमारे आधरनिये चोधरी जैन सिंग जी गंभीर नेता है हमारे हमारे राष्ट्य नेता है उनके जैसा जैसे दिशा निर्देश है उसके अनुरूप यहां का राष्ट्य लोगदल का बच्चा बच्चा काम करता है और काम करता रहेगा कभी राष्ट्य लोगदल ने इसके खून में कभी गद जितनी मेनत राष्ट ये लोगदल ने इस चुनाम में करी है जब अकेले लड़ी कभी इतनी उस ते लिया देख रही है इसमें तो कभी उसमें भी नहीं की तो हम यही कर सकते थे यही किया तो फिर मनीश चोहान यह बात लगातार क्यों कह रहे हैं मीडिया के सामने आपने भी शामली विधान सभावर पर परसंद चोधरी को चल्लेंज कर दिया है तो जब परसंद चोधरी का कोई रूल ही नहीं है तो मनीश चोधरी उनने पर निशाना्स क्यों साद रहे है मेरी समय से बार बात है मनी मैंने बता आना है मनी इस चोधरी को इस किसम की बाते नहीं करनी चाहिए मीडिया के सामने ये तो इनका अंदुरूणी मामला है इसे घर में बैठ का सुझा मैं और हमारे आधरणिये पूर मंतरी जी बड़े हमारे वरिष्ट बड़े सीनियर नेता होई तो मेरा मानना यह हो है जिस दिन वो इसमें खड़े होंगे और बैठ के इनने बुला के सबसे बात करेंगे मामला खतम हो जागा उसुर्जी वह आदमी है और इस तरीके की बातें नहीं करनी चाहिए मेरे साब मनी सोधरी को शामली जन्रपत की राजनिती में आप है उसने राजनिती में आग्या कदम बढ़ा है और उनको शद बुद्द है और वह आगे बढ़े हैं होनार है लड़का उसमें भी कोई दोरा नहीं है उसका सौख है राजनिती करने का लेकिन उन्हें थोड़ा सा सयम बरतना चाहिए और उसी के दारे में रहका काम करना चा भारती जन्ता पार्टी में अलगाओगा भी जरूर राष्टे लोग दलने बोदिया है मैं नहीं कह रहा हूं कुछ लोग चर्चा कर रहे हैं होते हैं कुछ खुरा पाती लोग भी उन्हें यही इसके अलावा उन्हें कुछ सूझता ही नहीं भविश्य किसने जाना कौन सा है सांतर्यामित जो यह बतावागा तो यह तो समय आवें कभी कैसा समय आजा कभी कैसा समय आजा तो यह कुछ खुरा पाती लोग होते हैं जिनको सिरफ यह निगेटिव सोच रहती हैं उनका काम ही रहता है तो किसी अच्छे आदमी समयदार आदमी राज्यतिक आदमी कैसी सोच नहीं हो सकती जो आप मुझे से बता रहे हैं इस पूरे चुनाओं में कहां पर आपको खामी नजर आई मतलब यह जिस परकार से भारते जनता पार्टी में यह आपस में खींस्तान रही मतलब क्या इसी का नतीजा आप लोगों ने महसूस किया कि परदीर चुद्री चु चुनाओं नहीं लड़ा है। यह चुनाओं तो मुझे तो जहां जहां भी हम गए हैं सिवाए लोगों करstill कोई दिखाई दिया है यहां कंडिडेट गूम रहे थे, उसके बच्चे गूम रहे थे, मुझे तो कहीं कोई दिखाई दिया नहीं, यहां हमने देख्या बूतूप है, वो बोट कहीं पड़ रही है, एजेंट उनके कहीं पड़ थे, तो तो थोड़ा चुनाव लड़े जा, तो पहली दफ़ा हम द मिते जिंदर निर्वाल, चोदरी विरिंदर सिंग, मनीश चोहान, मरगांका सिंग, अनील चोहान, यह जितने भी भारती जंता पालिटी के बड़े नेता हैं, यह कहीं चुनाव में दिखाई नहीं दिखाई नहीं, आपने तो बहुत सारे नाम जिन्वागे रहे, मैं इसम उथिखा, लगाा कैं पन्ना परमुक्त है, पर बड़े नेता होतां, जैसे चुनाव लड़े जाँ, मुझे में कहीं चुनाव लड़ते दिखाई नहीं, संगठन कहीं चुनाव लड़ता नहीं दिखाई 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 रहे, राष्ट्य लोगदल की क्या बूमी का र आप तो पतरकार हैं, आप भी इस चेतर में काफी सकरिये रहते हैं, काफी मैंनत करते हैं, गाउं दर गाउं और जादे लोगों साब बात्चीत करते हैं, मिलते हैं, चाहद आपको भी वही दिखाई दिया होगा, लोगदल और आपको सड़क पर कोई कार्या करता हैं और राष्टे लोगदल की भी है और भाजपा की भी है तो परसंद चोधरी विधायक हैं तो इस पूरे मामले में आखिर सुले कराने का प्रियास परसंद चोधरी की तरफ से क्यों नहीं हो रहा है जिस तरीके से मनीज चोहान लगातार आरोप लगा रहे हैं परदीप चोधर है तो जिस दिन चोधरी बिरेंदर सिंग इन्हें सब को बुला के बठा के बात करेंगे माम नसुलत जेगा तो अभी पता नहीं है क्यों इसमें इस्टा नहीं ले रहे हैं अलब जिस प्रकार से चर्चाएं यहां जन्पत शामली में हो रही हैं तो क्या वास्तों में मनीज चौहान आपको लगता है कि जिला पंचेत अद्यक्स की गाड़ी उनके गनर और तमाम तरीके की सुईदाओं का इस्तेमाल कर रहे थे मुझे कोई जानकारी नहीं इसमें मैं मनीज चोधरी क्या कर रहे थे इस तो सच्चा ही है कि मनीज चोधरी नहीं उससे अपनी सिक्सल जिला पंचात भी बना और अध्यक्स बनाने में जब तो हम इनके खिलाब थे काफी इनका एहम रोल रहा तो उसमें एक अपना अधिकार सा भी समझता है जिसका आप जिसा आप बनाते हैं उस पर अपना अधिकार भी तो मानता है आदमी लेकिन कुछ मनीज चोधरी नहीं तो घराने से हैं और उन पर गाड़ी गोड़ी के तोड़े हैं कहीं तोड़े हैं जिला पंचात की गाड़ी से गुम लेकिन वो एक कह रहे हैं ऐसा हो सके कभी इस्तिमाल भी कर लिए हो उनकी गाड़ी ना हो इतने पाख हो जाता है ऐसा ऐसा भी हो सके लेकिन इस बारे मैं मैं वैसे कुछ कह दूं मुझे को जान करें नी है कि भाई ना इन्हें गंदरु की कहीं जरुत पड़ रही हैं इस सब अच्छे लोग हैं यह तो जिनके कुछ अंदर पाप खेल ले उन्हें गंदर चाहां इनकी आत्माव में वे कहीं छुप रहे हैं उनके दूस करम उन्हें बड़ी बड़ी फोट चाहां नदरू के कहा दर चिक्नी जरुट पड़ रही है इस तरीके से अभी आपने कहा कि मनीश चोहान ने मदू को अपनी सीट से चुना वड़ाया और उन्हें चुना जीताया और उनका हक भी था तो जिस तरीके से परदीप चोधरी और परसंच बड़ी उन्हे लेकर मुक्के मंतरी के दरबार में पहुँच गए तो इस पर मैं आपकी रहे जानना चाहता हूं पहले हैं तो वैँती यह नहीं थी एक लितल्स हर तो उसमें हो सक है कमनीश से यह एछा काम काम कर रहा हूं हो सकता है ता फीलो जादमी को उन्हें भी जाद है उसमें दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए यदि कर रहे तो तो फिर प्रसंद चोधरी और प्रदीप चोधरी ने मदू को यह विश्वास दिलाया कि अब हम जो तुमारे दिकार हैं वो दिलाएंगे और इसलिए वो उन्हें लखनाव लेकर चले गए लखनाव तो क्योंकि लखनाव उनकी यहां सिक हमारे योगी जी है सरवसरवातों प समस्चा रखी उसने तो उसके सामने अपनी समस्चा रखी चेर्मेन ने की परसंद चोधरी ने परदीप उसे कोई दिक्कत हैं वो हमारे आधरनीय मुख्यमंत्री जी उन्हें बुलाएंगे उनकी सोल करतेंगे अब फिर वही सवाल है सवाल ये है कि चुनाव के बाद ही ये दिक्कते सुरू क्यों ही चुनाव सब पहली है दिक्कत तो ही जो कुछ है चुनाव के बाद तो सब पहले चुनाव में लग रहे थे लोग चुनाव जैसे समाफ्ट हुआ तो ये जो समश्चा हैं उसके बाद राज जी को आपने सुना फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही अगली वीडियो में फिर आप से मुलाकात होगी तब तक बने रहे हैं इंदुस्तान 24 के साथ नमस्कार